राखी भाई बहन के प्यार का जश्न मनाने का तहवार है यह उस निस्वार्ट, प्रेम और विश्वास के बारे में है जो आपने इतने वर्षों में बनाया है यह सिर्फ अपने भाई की कलाई पर धागा बाहने और उसके एवज में उपहार लेने से कई अधिक है यह आपकी हार्तिक भावनाओं को व्यक्त करने और उस अविभाजी बंधन का जश्न मनाने के बारे में है रक्षा बंधन भारत में एक पारंपरिक हिंदू तहवार है भाई बहनों की बीच के बंधन का सम्मान करता है बहने अपने भाईयों की कलाई पर एक राखी बानती है जो प्य के बहना जाता है एक पारंपरिक हिंदू तहवार है जो भारत में बहुत महत्व रखता है यह तहवार भाईयों और बेहनों के बीच के बंधन का जष्न मनाता है रक्षा बनधन शृप्त है सुरक्षा का बंधन बहने अपने भाई की कलाई पर राखी बानती है और बदले में भाई अपनी बहन की रक्षा करने की कसम खाता है रक्षा बंधन मुखी रूप से लिंग की परवा किये बिना भाई बहनों की बीच की रिष्टे का जस्व मनाता है अब बात करते हैं कि 30 या 31 कब मनाय जाएगा रक्षा बंधन रक्षा बंधन आमतोर पर श्रावन महीने की पुर्णीमा के दिन मनाय जाता है जो हिंदू चेंदर कैलेंडर के अनुसार जादतर अगस्त में पढ़ता है इस वर्ष रक्षा बंधन हिंदू पंचांग के अनुसार 30 अगस्त बूधवार को है हलाकि भाई बहन के प्रेम का प्रतीक रक्षा बंधन का तहवार 31 को मनाय जाएगा इस दिन उदायकाल में पूर्णीमा मिलने के कारण पूरा दिन माने होगा इस तहवार का एतिहासिक और पूरानिक सम्मंध है भारती एतिहास में ऐसे उधारन है जहां युद से पहले रक्षा सुत्र या तावीज बांधने की प्रता देखी गई थी हिंदू पूरानिक कथाओं में ऐसी कई कहानिया है जो भाई बहनों के बीज के बंधन के महत्व को दर्शाती है ये कहानिया सुरक्षा प्रेम और करत्यों के विशयों पर प्रकाश टालती है जो रक्षा के विचार के केंद्र में है रक्षा बंधन का प्राथमिक महतो भाईयों और बहनों के बीज के बंधन का उत्सव है इस दिन बहने अपने भाईयों की कलाई पर राखी बानती है जो एक दूसरे के प्रती उनके प्यार देख भाल और शुरक्षा का प्रतीक है बदले में भाई अकसर अपनी बहनोंको या प्रशंचा के प्रतीक देते हैं यह भाई बहनों के लिए अपना इसने वेक्ट करने और अपने रिष्टे को मजबूत करने का समय होता है एक भाई का अपनी बहन से वादा राखी का धागा सिर्फ एक सजावटी तत्व नहीं है यह गहरे अर्थ रखता है राखी बांद कर बहने अपने भाईयों से सुरक्षा की भावना जगाती है बदले में भाई अपनी बहनों को किसी भी नुकसान या कठिनाई से बचाने का वादा करते हैं या आदान प्रदान एक दूसरे का समर्थन करने और उसका खयाल रखने की आपसी प्रतिबत्ता का प्रतीक है रख्षा बंधन भारतिय संस्कृती में गहराई से नहीं थै और सदियों से मनाया जाता रहा है ये परिवार प्रेम और एक्ता के मूल्यों को दर्शाता है भलेही भाई बहन भोगोलिक रूप से दूर हो वे अक्सर इस दिन से जुड़ने का प्रयास करते हैं जिसे पारिवारिक सम्मंध मजबूत हो